Hello everyone, हम class 8th science and CRT को study कर रहे हैं और आज के इस वीडियो में हम इस बुक का chapter number 4 जिसका title है materials, metals and non-metals इसके बारे में discuss करेंगे इस chapter में हम metals and non-metals में जो difference होता है उसके बारे में समझेंगे तो चलो start करते हैं तो आप सभी iron, aluminium, copper इन सभी से familiar होंगे तो आप question यह उड़ता है कि अगर आपसे पूछा जाए कि इन में से metal कोन है और non-metal कोन है तो आप कैसे बता सकते हैं तो इसका अंसर यहाँ पर दिया हुआ है कि कोई भी material अगर आपके सामने रखा जाता है और आपसे question पूछा जाता है कि इसमें difference बताओ metal and non-metal को लेकर के physical properties होती है तो सबसे पहले हम metal and non-metal के जो physical properties है उनकी बात कर लेते हैं तो आप सभी ने जो blacksmith होता है उनको iron piece या फिर iron से बना हुआ कोई article जैसे कि iron, like a spade, shovel and axe इन सभी को beat करते हुए देखा होगा और जब इनको beat किया जाता है blacksmith के दुआरा तो हम देखते हैं कि वो एक तर यहाँ पर बताया हुआ है कि अगर कोई material जो है तो उसको अगर इस तरीके से beat किया जाता है वो एक thin seat में spread हो जाता है तो यह एक important characteristic होती है metals की और इसको बोला जाता है mallability ओकी लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि जैसे कि coal या फिर pencil lead जो होता है उसको अगर आप इसी तरीके से beat करो तो क्या वो अपने आपको spread कर पाते हैं तो आपको यह बात समझ में आना है कि जो metal होते हैं उनमें mallier ability एक important qualities पाई जाती है और जो non metal होते हैं उनमें यह ability नहीं पाई जाती है दूसरा यहाँ पर difference बताया गया है metal and non metal में कि जो metal होते हैं वो electricity के and heat के good conductor होते हैं metal जो होते हैं वो good conductor होते हैं लेकिन जो non metal होते हैं वो conductor नहीं होते हैं electricity and heat के इसलिए जब भी कोई electricity काम करता है तो उसके जो screwdriver जिनको वो use करता है उसका जो आपने handle है वो देखा होगा कि वो plastic से cover होता है क्योंकि plastic जो है वो क्या है non metal है और उनमें conduction नहीं पाया जाता है heat and electricity का wood and plastic में तो दूसरा difference हमने देख लिया conductivity को लेकर की थर्ड difference अगर हम देखें तो जो metal होता है उसको आप wires में draw कर सकते हो मतलब जो कोई भी metal है उसको आप खीच करके wire में change कर सकते हो और ये उसका जो characteristic होता है इसको बोला जाता है ducty lady जो non metal होते हैं उनमें ये characteristic नहीं पाया जाता है जो metals होते हैं अगर वो किसी से टकराते हैं तो जब टकराते हैं किसी hard surface से जब टकराते हैं तो वो ringing sound, ringing sound जो है वो produce करते हैं मतलब metals produce ringing sounds they are said to be sonorous उनको सोनोरस बोला जाता है लेकिन वो product वो material जो सोनोरस sound generate नहीं करते हैं या फिर ringing sound generate नहीं करते हैं वो होते हैं non metal तो यहाँ पर यह सारी qualities देखने के बाद में हम बता सकते हैं कि जो metal होते हैं उनमें कौन-कौन से important characteristic होते हैं उनकी physical qualities कौन-कौन सी होती है तो वो material जो hard होते हैं जो lustrous होते हैं जो malleable होते हैं ductile होते हैं sonorous होते हैं good conductor of heat and electricity होते हैं इस तरीके के जो material हैं जिनमें ये सारी properties पाई जाती हैं वो metal कहलाते हैं अब बात कर लेते हैं कुछ other example की जो क्या है non metal है तो सबसे पहले तो यहाँ पर metal के कुछ example दिये हुए हैं कि iron, copper, aluminium, calcium, magnesium ये सब क्या है metal है दूसरी तरफ अगर हम देखें तो कुछ material जैसे की coal, sulfur जो होते हैं वो soft होते हैं वो dull होते हैं appearance में साथी साथ में जब उनको hammer से आप beat करते हो तो वो powdery form में change हो जाते हैं मतलब वो एक thin seat में अपने आपको change नहीं कर पाते हैं साथी साथ में sonorous भी नहीं होते हैं और heat और electricity के poor conductor होते हैं तो इस तरीके का जो material होता है उसको बोला जाता है non-metal और non-metal के कुछ example हैं जैसे की sulfur, carbon, oxygen, phosphorus, etc अब यहाँ पर metal के कुछ example दे रखे हैं मतलब है वो material जो metal तो है लेकिन उनमें metal के कुछ qualities नहीं पाई जाती हैं जैसे की sodium और potassium metal जो है वो soft होते हैं अभी हमने पढ़ा कि metal क्या होता है hard होता है तो ये metal जो है sodium और potassium ये soft होते हैं और इनको चाकू से काटा जा सकता है, knife से काटा जा सकता है दूसरी तरब mercury वो भी एक metal है लेकिन अभी हमने देखा कि metal क्या होते हैं hard होते हैं लेकिन mercury जो है वो room temperature पर liquid stage में पाया जाता है तो ये कुछ exception है ये भी आपको ध्यान में रखना है अब हम समझेंगे कि non-metal और metal की जो chemical properties होती है वो कौन-कौन सी होती है साथ ही साथ में metal और non-metal जो है वो acid, base, oxygen, water इन सभी से जो है reaction करके क्या-क्या product बनाते हैं और किस तरीके से अपने आपको वो change करते हैं इन सारे points के बारे में हम chapter की जो summary है वहाँ पर discuss कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर chapter में बहुत सारे example के तरी जो है यह बाते समझाने की कोसिस की गई है तो एक conclusion जो है वो यहाँ पर हमारे लिए निकल करके नहीं हा रहा है तो यहाँ पर हम chapter की summary में जब इस बात को discuss करेंगे तो starting में जो है वो यहाँ पर है physical properties के बारे में इनके बारे में अभी हमने पढ़ा इसको अभी हम दुवारा से repeat कर लेंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं chemical properties के बारे में देखो जो metals होती है जो वो oxygen से क्या करती है reaction करती है तो metal oxide बनाती है और यह जो भी product बनता है यह होता है basic nature में basic होता है दूसरी तरफ जो non metals होती है वो oxygen से जब reaction करती है तो non metallic oxide बनाती है और यह nature में होता है acidic जो product आता है वो acidic होता है nature में यह हम किस से पता करते हैं litmus paper से यह बाते पता करते हैं कि litmus paper जो है उसके basis पर पता चलता है कि यह कौन सा यह acid है या फिर base है अब बात आती है कि जो metal है वो water से मतलब water से जब उनका reaction होता है तो क्या result रहता है तो कुछ metal जब water से reaction करती है कुछ metal मतलब सभी metal नहीं यह बात आप अधियान में रखना है कुछ metal जो है water से जब reaction करती है तो production में मतलब product जो है वो metal hydroxide और hydrogen gas से निकलती है और generally जो non metal है वो water से react नहीं करते है कुछ metal जो होती है वो acid से जब react करती है तो metal salt और hydrogen gas जो है वो production में बनाती है और non metal जो है वो acid से reaction नहीं करते है कुछ metal जो है वो base के साथ में reaction करके hydrogen gas बनाती है और कुछ यहाँ पर बताया गया है कि जो ज़्यादा reactive metal है, वो क्या करती है, displace कर देती है, less reactive metal को from their compounds in aqueous solution, मतलब जलिये solution में, water solution में, जो ज़्यादा reactive metal है, वो less reactive metal का जो compound है, उनमें से उनको replace कर देती है, और ये procedure पाया जाता है, तो ये हमने देख लिया कि metal and non metal में जो chemical properties जो होती है, उनके basis पर कैसे उनमे difference हम बता कर सकते हैं, और physical properties के basis पर तो हमने देखा इथा कि metal जो है वो less trás होती है, non metal जो है उनमें less NARRATOR नहीं पायी जाती है, मतलब चमक नहीं पायी जाती है, और metal जो है वो variable है मतलब आगात वर्दनिय है उन पर चोट परती है तो वो एक thin seat में अपने आपको change कर लेती है वो ductile होते है और non-metal जो है उनमें ये properties नहीं पाई जाती है metal जो है वो heat और electricity के good conductor होते है बलकि non-metal जो है वो poor conductor होते है heat and electricity के इसलिए plastic का use किया जाता है handle को मतलब किसी भी product के handle को बनाने के लिए ताकि easily जो है वो light के time में भी और heat के time में भी use किया जा सकी अब यहाँ पर हम समझेंगे कि जो metal and non-metal है उनका बहुत सारा use होता है जैसे कि अगर हम समझे metal के बारे में तो metal का use machinery बनाने में automobiles, aeroplane, train, satellite, industrial gadgets, cooking utensils, water boilers इन सभी को बनाने में metal का use किया जाता है non-metal का use हम कहां कहां करते हैं तो breathing के time में करते हैं साथी साथ में जो fertilizers plants के लिए use करते हैं उसमें non-metal का use किया जाता है non-metal का use water purification process में किया जाता है non-metal जो है उसका use जो है वो crackers में हम करते हैं साथी साथ में जो antiseptic होता है जो हमारे wounds को clear करता है उसमें भी use किया जाता है non-metal का अब यहां पर हम एक important बात समझेंगे कि class 7 में भी हम एक बात पढ़ चुके हैं chemical reaction के बारे में chemical reaction में क्या होता है कि दो material यहां पर use किये गए उन material में कोई reaction करवाई गई और इस reaction के basis पर एक product जो है वो निकल करके आता है तो सबसे important बात आपको यह ध्यान में रखनी है कि जो product बन करके आता है वो इन दोनों material से काफी ज़्यादा different होता है एक बात तो आपको ध्यान में यह रखनी है दूसरा अगर हम discuss करें तो यहां पर जो product बन करके आया chemical reaction में यह जो product है इसका चाहे आप acid से reaction करवाओ base से reaction करवाओ इसको गर्म करो, इसको ठंडा करो इसको electrolysis करो लेकिन अगर इस product में कोई change नहीं आता है तो इस तरीके का product कहलाता है element sulfur जो है वो एक element है और iron जो है वो भी एक element है carbon जो है वो भी एक element है और किसी भी element की small unit होती है atom और कोई भी जो element होता है उसमें same kind के atom जो है वो पाए जाते है दूसरा यहां पर बताया गया है कि जब भी किसी जो product हमने देखा जिसको हम element बोल रहे है जिसमें कोई भी change नहीं हो रहा है मतलब next level पर वो किसी भी part में ना टूट रहा है ना टूट रहा है मतलब divide किया जा सकता है मतलब इसकी physical property जो है वो change हो सकता है कि जो भी element जो होता है जब उसमें physical properties में change आता है तब भी element जो है उसके जो भी atom होते है वो change नहीं होते है जैसे कि एक liquid sulfur है अगर same वो solid में हो या same उसको हम vapor sulfur में convert करें तो उसके atom जो है वो हमेशा exactly same रहेंगी यह आपको ध्यान में रखना है अगर element के जो atom है वो हमेशा same रहते है तो यहाँ पर बताया गया है कि हमारा जो universe है उसमें infinite variety of substance पाई जाते है लेकिन elements की जो संक्या है वो limited है मदब 94 से ज़्यादा elements नहीं है और elements को आप metals and non-metals में divide कर सकते हो जो most of the elements जो है ज़्यादा तर elements है वो metals है बचे हुए non-metals या फिर metalloids है metalloids जो है उसमें metals और non-metals के दोनों की characteristics पाई जाते है तो यह कुछ important facts हमने discuss किये साथी साथ आपको ध्यान में रखना है कि metal के जो physical property जो है वो आपको ध्यान में रखनी है और कुछ हमने exception discuss किये थे mercury को लेकर के ये सारी जो है वो आपको ध्यान में रखने है इनको लेकर के जो question है वो पूछ लिये जाते है तो यह हमने chapter को complete कर लिया है अगर आप यहाँ तक आये है वीडियो आपको अच्छा लगा है तो please इस वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे और channel को subscribe कर दीजे okay thank you